अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं technical arsil यूट्यूब चैनल और आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। जैसे कि आपको पता है कि अभी गर्मियाँ ख़त्म हो रही हैं और सर्दियाँ शुरू हो रही हैं, तो ठंडे मौसम में आप Air Conditioner का हीटिंग का फ़ायदा कैसे ले सकते हैं, Air Conditioner को हीटिंग पर कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, इसमें मैं आपको बताऊंगा। रिमोट से दो तरह के मेरे पास रिमोट मौजूद हैं। एक तो जिसके ऊपर लिखा हुआ होता है Heat mode, मोड्स जो है वो सारे लिखे हुए हैं और fan speed high low medium वो भी लिखा हुआ है, और एक वो जिसमें कुछ भी नहीं लिखा हुआ, आपने सिंबल से ही कैसे पहचाना है कि हीटिंग मोड कौन सा है। दोनों से आपको गाइड करूंगा कि आप कैसे इसकी रिमोट की सेटिंग करके अपने Air Conditioner को कूलिंग से Heating मोड पर कन्वर्ट कर सकते हैं। याद रहे कि ये उसी Air Conditioner में होगा जिसमें अवेलेबल है ये ऑप्शन, हर Air Conditioner में ऑप्शन नहीं होती। मोस्टली जितने भी इन्वर्टर्स आ रहे हैं उनमें तो तकरीबन सभी में हीट एंड कूल ही वो है, लेकिन जो नॉन इन्वर्टर हैं उनमें सभी में हीट एंड कूल की ऑप्शन नहीं होती। ये चीज़ सबसे पहले आपको क्लियर कर दूँ। और वैसे भी उसके रिमोट में भी हीटिंग की ऑप्शन नहीं होगी। चलिए सीखते हैं। यहाँ पर जो है सबसे पहले तो आपको एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आप technical arsil यूट्यूब चैनल पर न्यू है तो यहाँ पर आपको मोबाइल टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, ऐसी ही टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस मिलती रहेगी, तो इस चैनल को लाजमी से जल्दी से सब्सक्राइब करें। चलिए यहाँ पर इसको हम ऑन कर लेते हैं। ऑन करने के बाद यहाँ पर जो है इसका मोड, हम मोड सेलेक्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं कूल के ऊपर निशान आ गया तो कूल मोड है इस वक्त, ड्राई मोड आ गया, Heat mode आ गया। आपको क्या करना है, यहाँ पर सिर्फ Heat mode पर इसको, इस निशान को लेकर आना है, एरो के निशान को यहाँ पर हीट पर लेकर आना है और इस तरफ से आपको फ़ैन स्पीड अपनी मर्ज़ी के हिसाब से कंट्रोल कर लेनी है। जैसे कि यहाँ पर मैं फ़ैन स्पीड को कंट्रोल करना चाहता हूँ तो फ़ैन स्पीड जो है यहाँ पर आपको स्पीड मिल गया, तो speed low medium high fan. यहाँ पर जो है मैं इसको लो पे रखना चाहता हूँ, लो पे रख लूँ, हाई मीडियम, तो नॉर्मली हाई पर ही हम रखते हैं। तो हाई स्पीड मैंने रख ली और वहाँ से हीट पर रख लिया। अब आपको क्या करना है, इसको सिर्फ Air Conditioner आपका चल रहा है उसको एक बार ऑफ़ कर दें, नॉर्मल इसी से ऑफ़ करके आपने इसको ऑन कर देना है। जैसे ही आप उसको ऑन करेंगे तो थोड़ा टाइम लेगा, मतलब मैक्सिमम आपको पाँच मिनट दस मिनट भी लग सकते हैं, तो वो थोड़ा सा टाइम लेगा, खुद ब खुद ऑफ होगा, खुद ब खुद थोड़ी देर बाद ये स्टार्ट होगा। तो मतलब आपको फौरी से जो है हीट नहीं देगा, एक थोड़ी सी टाइम लेगा कन्वर्ट होने के लिए, तो उसके बाद आपका AC Heat mode पर आ जाएगा। फिर नॉर्मल जब भी आप ऑन करेंगे फौरी से आपको हीट मिला करेगी। बाकी आप टेम्परेचर अपने हिसाब से इसको अप डाउन कर सकते हैं जितनी आपको हीट चाहिए टेम्परेचर के हिसाब से। अब इस पर बात करते हैं कि यहाँ पर, यहाँ पर तो चलें, जिसको नहीं भी इतना इल्म वो इसको पढ़कर ही इजीली कर सकता है। हीट पर रखा और यहाँ पर हाई पर रखा, ऑन कर लिया इस, इस सेटिंग से, तो आपका इसी हीट पर चलेगा। लेकिन जहाँ पर ये कुछ लिखा नहीं हुआ तो वहाँ पर आप कैसे काम करेंगे, मतलब इसको कैसे यूज़ करेंगे। यहाँ पर मेरे पास एक यूनिवर्सल रिमोट है, तो इसमें ऑप्शनें वो सारी मौजूद हैं, तो इसलिए मैंने इसमें सोचा कि आपको इस पर भी गाइड किया जाए ताकि जिनके रिमोट्स पे हीट और फ़ैन स्पीड वगैरह नहीं लिखी वो इस वीडियो को देखकर इस तरह के रिमोट से भी फ़ायदा उठा सकें कि इस तरह से कैसे हम इसको करेंगे। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले तो हमने इसको ऑन कर लिया। मोड बटन है, मोड से आप इसका मोड सेलेक्ट कर सकते हैं, ड्राई, ऑटो, हीट और कूल। अब यहाँ पर जो है इस वक्त ये जो सिंबल है ये आपका सिंबल कूलिंग का सिंबल होता है, ये जो अभी ऊपर है, तो मतलब अभी हमारा AC कूलिंग पर है। ये जो सिंबल आ गई ये ड्राई का है और ये ऑटो का है। ये जो सिंबल है जो सूरज की तरह बना हुआ है ये हीट का सिंबल है, या फिर यहाँ पर आप इमेज में भी साइड पर देख सकते हैं इस तरह का सिंबल हो तो ये Heat mode होता है। तो मतलब कि इस तरह के सिंबल पर हमने इसको मोड पर अब रख लिया तो हमारा Heat mode पर सेटिंग हो गई। अब फ़ैन स्पीड है वो आपको हाई लो मीडियम जो भी करनी है, फ़ैन ये लिखा हुआ है तो फ़ैन स्पीड जो है हम इसकी यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑटो पर आ गया और यहाँ पर हाई स्पीड, लो, मीडियम, अब लो, ऑटो हाई, ये हाई स्पीड है इसकी। अब यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं कि Heat mode सेलेक्ट हो गया। ये सिंबल सिर्फ आपको अपने ज़हन में रखना है, मोड से आपके आप इसको चेंज कर सकते हैं। ये आ गया, सेलेक्ट कर, कर लिया। फ़ैन स्पीड आपको हाई लो मीडियम जो चाहिए वो रख लें। ओके, जैसे कि अभी लो है तो यहाँ पर ऑटो और ये हाई स्पीड, हाई स्पीड आ गई। अब आप AC को ऐसे ही सिंपल ऑफ करके एक बार ऑन कर लें और आपका AC थोड़ी देर में ही हीट पर कन्वर्ट हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी और आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे जो है आप इजीली रिमोट की सेटिंग, हीट, हीटिंग कैसे जो है आप सेट कर सकते हैं हीटिंग पर। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर न्यू है तो technical arsil यूट्यूब चैनल को इस वीडियो के नीचे रेड बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें। ये मेरा न्यू चैनल है जहाँ पर मैं मोबाइल एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस बनाता हूँ, तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में। Thank you so much, good bye.